Now we will see analyzing the observation situation कि ऑब्जर्वेशन जो है कैसे उसको एनालाइज करना है, क्या करेंगे तो हम अच्छा ऑब्जर्वेशन कर पाएंगे। First, what will be observed. हमें अपने क्वेश्चन में बड़ा स्पेसिफिक होना है कि हम ऑब्जर्व करने क्या जा रहे हैं। So understand the target child behaviour. ये हमारा बच्चा है, टारगेट चाइल्ड है, और हमने इसका ये बिहेवियर ख़ास तौर पे देखना है। Determine ahead of time what the teacher trying to observe. पहले से आपको पता होना चाहिए मुझे किस चीज़ पे नज़र रखनी है, क्या चीज़ मैंने नोट करनी है। Then need to be clear targets and goals, और क्यों करनी है। ठीक है, पहले हमें पता हो बच्चा क्या है, बच-, कौन बच्चा है जिसको हमने ऑब्जर्व करना है, इसके कौन से बिहेवियर को हमने नोट डाउन करना है और किस चीज़ पे हमने नज़र रखनी है, क्यों करना है, ये गोल्स हमने पहले जहन में रखने हैं। Then second, when will the observations be made, करना कब है। इवेंट सैम्पलिंग करनी है या child must be observe for some period of time and it will be important to determine how long a period of time will be. पीछे जो हमने चार किस्में पिछले मॉड्यूल में बताई हैं कि ये सब हम कर सकते हैं, हम वक्त के साथ भी देख सकते हैं कितनी दफ़ा चीज़ें हुई, किसी इवेंट में भी देख सकते हैं एक इवेंट में कितनी दफ़ा हमने बच्चों को किस तरह का बिहेव करते हुए पाया, तो वो सारी चीज़ें हमने देखनी हैं। और ये क्या है कि when will the observation be made, हमने कब करना है ऑब्जर्व बच्चों को, वक्त के साथ साथ करना है ऑब्जर्व, किसी ख़ास इवेंट में हमने ऑब्जर्व करना है उनको, या उनको मैनेजिंग के वक्त देखना है, डिसिप्लिन उनका चेक करना है हमने, उनको कोई एक्टिविटी करते हुए हमने देखना है, या टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप के वक्त हमने उनको देखना है। तो आप सिर्फ यही फैसला नहीं कर रहे होंगे कि आपके ऑब्जेक्टिव क्या थे, बल्कि ये फैसला भी कर रहे होंगे कि आपने, अ, किस तरह से बच्चों को ऑब्जर्व करना है। Then third, which observational method will be use. अब ऑब्जर्व करना कैसे है, आपके पास क्या मेजर है, क्या टूल है, क्या इंस्ट्रूमेंट है। First determine what kind of information is required. Information कौन सी चाहिए, कैसे चाहिए, कहाँ रिकॉर्ड करेंगी। Choose the method of observation that will best give this information. अब हमें यह फैसला करना है कि ये इंफॉर्मेशन बेहतरीन तरीके से हमें कैसे मिल सकती है। देखिए हमारे पास तरह तरह के ऑब्जर्वेशन के टूल्स हैं। कभी हमारे पास चेकलिस्ट होती हैं जिनमें हम टिक करते जाते हैं, अच्छा ये बच्चा मुश-, मुसलसल ये बिहेव कर रहा है, कभी-कभी करता है, अक्सर कर रहा है। कभी फील्ड नोट्स होते हैं जिसमें हम साथ-साथ लिखते चले जाते हैं कि बच्चा कर क्या रहा है, मुसलसल उसकी सारी एक्टिविटीज़ को हम एक पैराग्राफ में लिखते चले जाते हैं। तो इस तरह से बहुत से तरीके हैं जब हम ऑब्जर्व करते हैं। Finally, how will be the accuracy of the observations be verified.
अब मुझे कैसे पता चलेगा कि जो कुछ मैंने ऑब्जर्व किया और मैंने लिखा वो बिल्कुल ठीक था। So the observer must determine what is being recorded. क्या सारे पॉइंट्स लिखे जा रहे हैं और डिटेल में लिखे जा रहे हैं? मैं सिर्फ हाँ या ना में जवाब दे रही हूँ या मैंने डिटेल में लिखा है? Teacher can verify what was observed through multiple sources. हाँ, अगली बात यह है कि जब हम किसी को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं तो जैसे हमने कहा कि असेसमेंट कोई सोल किसी एक टूल के ज़रिए मुकम्मल नहीं की जा सकती, तो जब ऑब्जर्वेशन हो रही है तो क्या इसके साथ कोई और किस्म की असेसमेंट्स भी हो रही हैं? तो ये चीज़ें हमने जहन में रखनी है कि कोई और भी ऐसे सोर्सेज हैं जिनसे हम इस ऑब्जर्वेशन को सपोर्ट कर सकते हैं। मसलन एक तो चीज़ हम ये देख रहे हैं कि बच्चा एक्टिविटी कैसे कर रहा है, एक्टिविटी के वक्त उसने अपने साथियों से कोलैबोरेट कैसे किया है, क्या खामोशी से कर रहा है या मुसलसल बच्चों के साथ दूसरों के साथ बातचीत कर रहा है। ये सारा कुछ तो हम देख रहे हैं, लेकिन आखिर में अगर हम उसकी कॉपी और जो सॉल्व प्रॉब्लम है वो भी देख लें तो हमें अच्छे से अंदाज़ा हो जाएगा कि उसका जो परफॉर्मेंस है एक्चुअली वो कैसी है। तो परफॉर्मेंस को प्लस करेंगे ऑब्जर्वेशन के साथ और इस तरह से हमें ज़्यादा बेहतर सोर्स मिल जाएगा।